नमस्कार दोस्तों अगर आपने अब तक मेरा यूटूब चानल सब्स्राइब नहीं किया है तो कुपया सब्स्राइब वाले रेड बटन पे क्लिक कीजिए और नए वीडियो की जानकरी पाने के लिए घंटी वाले यानि बेल वाले आइकाउन पे क्लिक कीजिए जिससे आप सिंग्यूलर यानि एक वचन जिससे एक वस्तू का बोध होता है और प्लूरल यानि बहुवचन जिससे एक से अधिक संग्याओं का बोध होता है आप शायव प्लूरल और सिंग्यूलर परिचित होंगे तो चली आगे बढ़ते हैं तो अब हम देखेंगे ways of forming plural यानि अगर आपको कोई एक वचन शब्द दिया है तो उससे आप बहुवचन कैसे बनाएंगे तो उसके कुछ नियम है वह हम एक के बाद एक देखेंगे तो पहला नियम generally add s to the singular यानि आम तोर पर एक वचन संग्या के अंत में s लगा देखेंगे तो इसके उधारन देखते है गल यानि लड़की यहाँ एक एक वचन संग्या है और उसका बहुवचन गल्स यानि लड़किया वैसे ही बुक यानि किताब और उसका बहुवचन बुक्स यानि कित लावे तो चलिए अब दूसरे नियम के और पढ़ते हैं पर नाउन सेंडिंग इन s, sh, ch, x, o, add es to the singular इसका आर्थ है जो भी संग्याओं के अंत में s या sh, ch, x, o आता है उसके अंत में es लगाकर उसका बहुवचन बना सकते हैं तो चलिए कुछ अधारण देख लेते हैं बस जो एक वचन तंग्या है उसका बहुवचन या plural buses वैसी डिश यानि थाली उसका बहुवचन dishes वैसी वाच यानि घड़ी उसका बहुवचन watches तो आप देख सकते हैं कि बस के अंत में es आता है बिश के अंत में es चाता है और वच के अंत में es चाता है तो यह सब इस नियम का पालन कर रहे हैं वैसे आप देख सकते हैं कि fox यानि लोम्डी का बहुवचन होता है foxes यानि लोम्डियां और प्टैटो यानि आलू का बहुवचन होता है potatoes यानि बहुत सर्यालू तो यहांं भी आप देख रहे हैं कि fox के अंत में抖 साता है और पोटैटो के अंत में O आता है तो यह दोनों भी इस नियम का पालन कर रहे है थोड़े नाउंग जिनके अंत में O आता है वो पहले बताए गए नियम का पालन नहीं करते तो उनके लिए यहां तीसरा नियम है कि उनके अंत में S लगा दीजिए उनका बहुवचन बनाने के लिए तो इस नियम को मानने वाली संग्याओं का पहला उदारण है Piano जिसके अंत में हम S लगा के उसका बहुवचन बना देते हैं Pianos वैसे ही Logo जिसका Plural होता है Logos Logo यानि किसी भी एक कंपनी या किसी संस्था की एक निशानी अब आप सोच रहे होंगे कि यदि मैंने आपको कोई ऐसा शब्द दिया जिसके अंत में O आता है तो आप उसका Plural कैसे बनाएंगे वैसे ही यह बहुत मुश्किल सवाल है जिसका कोई सीधा जवाब नहीं है यानि कोई ऐसा नियाम नहीं है कि इस category के शब्दों के लिए ES लगाई है और उस category के शब्दों के लिए ES लगाई है ऐसा कुछ नहीं है लेकिन फिर भी हम थोड़ी कोशिश करेंगे इस मामले को थोड़ा आसान बनाने की उसके अंत में आपको सिर्फ S लगाना है, E-S नहीं, तो जैसे radio, O के पहले I आता है, I एक vowel है, तो उसके plural के लिए आपने लिखा radios, सिर्फ S लगाना है, अगर O के पहले एक consonant आता है, या एक व्यंजन आता है, तो या तो आप S लगा सकते हैं, या E-S लगा सकते हैं, अलग-अलग शब्दों के लिए अलग-अलग नियम होते हैं, मैंने आपको जो उधारन दिये थे, उसमें पियानो को हमने पियानोस बनाने के लिए सिर्फ S लग यहां देखिए, O के पहले N आ रहा है, और N एक व्यंजन है, और यहां O के पहले T आ रहा है, T भी एक व्यंजन है, तो इसलिए अगर O के पहले कोई consonant आ रहा है, तो उसके लिए कोई नियम नहीं है, आपको याद रखना होगा कि किस शब्द में S लगाना है, और किस उसके प्लूरल मैंगोोज भी हो सकता है इस लगा के या मैंगोज एस लगा के भी हो सकता है, दोनों English भाषा में Allowed है, यानि दोनों English भाषा के इसाब से सही है, तो इसलिए O के साथ अंतित होने वाले स्ब्दों का प्लूरल बनाना थोड़ा मुश्किल करावित रहा, और तो आपको बहुत सारे स्भसें रखना होगा जिसा से अपको याद रखनाको वह पेयंओ को इस लगते हैं कि यह श्रया को पिया आनो बना न't के लिए है लगाती है प्रिएनों को पियानो बनाने के लिए एस लगाते हैं लेकिन बस यह एक नियम है कि अगर ओसे पहले एक वोवल आता है तो आपको सिर्फ एस लगाना है तो चलिए आब आगे बढ़ते हैं तो यहां अगला नियम है जो भी नाउंस के अंज में वाई आता है और वाई के तुरंच पहले एक कॉंसोनेंट यानि व्यंजन आता है उसमें वाई के बदले आप आई लिख दीजिये और अंज में एस जोड़ दीजिये तो चलिए इसके कुछ उधारण देखते हैं बेबी यानि बच्च उसका प्लूरल है बेबी तो यहां आपने वाई के बदले आई लिखा और अंज में एस जोड़ दीजिये वैसे ही बहुत सारे और उधारण है जो इस टेबल में आपको दिखेंगे लेडी यानि महिला उसका प्लूरल लेडीज सिटी यानि शहर उसका प्लूरल सिटीज आर्मी यानि सेना उसका प्लूरल आर्मीज स्टोरी यानि कहानी उसका प्लूरल स्टोरीज अब अगला निया प्लूरल बनाने के लिए आप सिर्फ एस जोड़ दीजिये तो इसके उधारन देखते हैं बॉइ यानि लड़का उसका प्लूरल बॉइस तो यहां वाई के पहले ओ आ रहा है और ओ क्या है एक वॉवल तो उसमें हमने सिर्फ एस जोड़ दिया वैसे ही ट्रे यानि एक आप जितरा से देख सकते एक ऐसी चीज जसमें हम चीजे रखते हैं तो उसका प्लूरल है ट्रेस तो यहां वाई के पहले ए आ रहा है और हमने अंत में सिर्फ एस जोड़ दिया और वैसे ही टॉय यानि खिलो ना उसका प्लूरल टॉइस तो चली अब आगे बढ़ते हैं ए फोर सम नाउंस अंडिंग इन एफ और एस इचेंज एफ और एफ ए इंटो वी एड़ एड़ एस यानि कुछ ऐसे नाउंस जिनके अंत में एफ या एफ ए आता है उसमें वह एफ या एफ ए के बदले वी लिख दीजिए और एफ में एस जोड़ दीजिए तो चलिए इस एफ के बदले मैंने वी डाल दिया है और अंत में इस डाल दिया है वैसे ही नाइफ यानि चुरी उसका प्लूरल होता है नाइफ इस टेबल में आपको वह सारे शब्द दिख रहे हैं जो अभी बताए गए नियम का पालन करते हैं तो थीव यानि चोर उसका प्लूरल हो ग दाल दिया है आप इस वीडियो को पॉस करके टेबल के बाकी सारे शब्द भी एक बार पढ़ लीजिए और मैंने सब के हिंदी अनुरूप भी डाले हुए है तो आपको कोई दिक्कत नहीं हो जीए सिफ दो शब्द है जिससे आप शायद परिचत नहीं होंगे लोफ और ए जानी है जो सिफ कहानियों में पाया जाता है तो इसके भी चित्र से आप देख सकते हैं तो चलिए आगे बढ़ते हैं पिछले नियम के मैंने जो उधारन दिये और टेबल में जो शब्द थे उनके इलावा काफी कम शब्द है जो पिछले नियम का पालन करते हैं और वो सा उनके आमतर पर बागषीत में इस्तिमाल नहीं किये जाते है उनके लिए यहां अगला नियम है यानि दूसरे जो शब्ध है जिनके अंत में F या F E आता है उनके अंत में सिर्फ F जोड़ दीजिए plural बनाने के लिए तो चलिए इसके कुछ उधारन देखते है Chief यानि मुख्या जिसका plural होता है Chiefs Safe यानि Locker उसका plural होता है Safes Proof यानि प्रमाण उसका plural होता है Proof Gulf यानि खाड़ी जिसका आप चित्र से अच्छे से समझ पाओगे इस एरिया को Gulf का जाता है तो इसका plural होता है Gulf Cliff यानि उची और ढालू चट्टा यह भी आप चित्र से अच्छे से समझ पाओगे इस एरिया को Cliff का जाता है यानि जहां से आप गिर सकते हैं, उसको क्लिफ कहा जाता है, तो उसका plural होता है क्लिफ्स, और हैंकर्चिप यानि रुमाल, उसका plural होता है हैंकर्चिप्स, तो चलिए आगे बढ़ते हैं, अब अगला नियम, few nouns form their plural by changing the inside vowel of the singular, यानि थोड़ी ऐसी संगिया है, जिनका plural बनाने के लिए, आपको उसके अंदर के vowel को बदलना पड़ता है, चलिए इसके कुछ अधारण देखते हैं, man, यानि आदमी, तो इसका plural होता है, man, यानि बहुत सारे आदमी, वैसे ही, tooth, यानि दाथ, और उसका plural होगा teeth, यानि बहुत सारे दाथ, तो यहाँ आप देख सकते हैं, man के vowel को, जो a था, उसको बदल के मैंने e कर दिया, वैसे ही, tooth में दो wovels टे, o और o, उन दोनों को बदल के मैंने e और e कर दिया, आप इस चीज का ध्यान रखिए, कि जब मैं बोलता हूँ, बहुत सारे, तो उसका अर्थ होता है, एक से अदिख, और आप शब्द देखके नहीं बता पाएंगे, कि इसमें आपको अंदर के wovel को change करना है या नहीं, तो आपको ये सारे शब्द याद रखे पड़ेंगे, जिसमें आपको अंदर के wovel को change करना है, इस वीडियो में मैं आपको वो सारे उधारण दोंगा, जो आम तोर पर बातचीत में इस्तिमाल किये जाते हैं, ऐसे और भी शब्द हो सकते हैं, जिसमें आपको अंदर के wovel को change करना हो, लेकिन वो आम तोर पर बातचीत में हम इस्तिमाल नहीं करते हैं, तो मैंने आपको दो उधारण दे दिये हैं, man का plural होता है मिन और tooth का plural होता है teeth, वैसे ही दूसरे उधारण इस table में है, woman यानि महिला, उसका plural है women, तो यहाँ पे a को बदल के मैंने e कर दिया है, फिर foot यानि पेर, उसका plural होता है feet, mouse यानि चूहा, उसका plural होता है mice, अब यहाँ देखे, और यू शब्द के अंदर आने वाले waffle है, तो उन दोनों को बदल के मैंने i लिख दिया है, लेकिन e शब्द के अंत में आने वाले waffle है, तो उससे मैं बदलूंगा नहीं, वैसे ही laus यानि जूह, उसका plural होता है lice, और goose यानि हंस, उसका plural होता है geese, तो चलिए आगे उसका एक सारा आँच देख देते हैं, तो सबसे पहले अगर आपको कोई singular भी आना है, तो उसका plural बनाने के लिए आप क्या करेंगे, सबसे पहले आप देखेंगे, कि क्या उसके अंत में s, sh, ch, kya x आता है, अगर हाँ, तो उसके अंत में आप es लगा दीजिए, उसका plural बन अगर इसके अंत में o आता है, तो आपको उसके अंत में या तो s लगाना होगा, या es लगाना होगा, यह इस बात पर निर्पर करता है, कि यह वो कौन सा शब्द है, तो मैंने आपको बता दिया था, कि अगर किसी शब्द के अंत में o आता है, तो उसका plural बनाना थोड़ा निए और रेटियो का प्लूरल होता है रेडियो इसके अंत में मैंने सिर्फ सब्सक्राइबरी अब ब इस लगा चाहले मैं रेताएं और वा रमने ऐस लगा है टा और मेंनagen आप मैं s लगा सकता हूं या ee ऐट सकता हूं कि फिर आप देखेंगे कि क्या उसके अंत में y आता था अगर हां तो आप देखेंगे का y की तुरले कौण सा अक्षर आता है तो अगर y के तुरले एक में वॉवल आता है तो आपchen पेहिं उसके seminar तो इसके भी उधारण हमने देखे थे boy का plural था boys क्योंकि y के पहले o आ रहा था जो एक vowel है और baby का plural था babies क्योंकि y के पहले b आ रहा था जो एक consonant है उसके बाद आप देखेंगे कि क्या उस शब्द के अंत में f या fe आता है अगर हाँ तो आप f या fe f को या तो v e s से replace कर देंगे या तो उसके अंत में s लगा देंगे और यह भी इस बात पर निर्भर करता है कि वो कौन सा शब्द है तो मैंने आपको एक table और कुछ उधारण दिये थे उन शब्दों के जो पहला नियम का पालन करते है और मैंने बताया था कि बाकी सब शब्द दूसरे नियम का पालन करते है तो अगर thief है तो उसका plural था thieves जिसमें f के बदले मैंने v e s डाल दिया और अगर chief है तो उसका plural था chiefs जिसमें मैंने सिर्फ s जोड़ दिया था अगर आप देखेंगे कि क्या ये noun उन category of words में गिरता है जिसमें हमें उस शब्द के अंदर के wobble को बदलना पड़ता है तो इसके उधारन भी हमने देखे थे man का plural था men और goose का plural था geese यहाँ a को बदल के मैंने e लिख दिया था और यहाँ दोनो o को बदल के मैंने दोनो e लिख दिये था और अंद में अगर आपको इन किसी भी category में गिरने वाला शब्द नहीं मिलता तो best तरीका होता है कि आप अंद में एक s जोड़ दीजिए खोड़े ऐसे advanced चब्द है जिनके plural बनाने का अलग तरीका होता है जैसे bacterium का plural होता है bacterium लेकिन ये advanced शब्द मैं एक अलग वीडियो में आपको बताऊंगा और ये सारे शब्द आम तौर पर आम जिन्दगी में बोले नहीं जाते है तो इसी लिए जो आम तौर पर बोले जाते है ऐसे शब्द में usually हम एस लगा देते हैं Google बनाने के लिए तो आज के लेक्चर की कुछ विविद बाते कर लेते हैं तो आज हम सीखेंगे introducing yourself यानि अपना परिचे देना यहां स्क्रीन पर आपके सामने कुछ वाक्या है जो आम तोर पर किसी को अपना परिचे देने में इत्तिमाल किये जाते हैं तो सबसे पहले नाम My name is Yash यानि मेरा नाम Yash है फिर उमर I am 20 years old यानि मैं 20 साल का हूं फिर पता I live in Mumbai यानि मैं Mumbai में रहता हूं फिर मैं क्या करता हूं तो I am a student यानि मैं एक छात्र हूं तो अगर आप कोई कंपनी में काम करते हो आप लिख सकते हो I am an employee या अगर आप सिक्षक हो तो आप लिख सकते हो I am a teacher वगेर वगेर फिर मैं कहां पढ़ता हूं तो I study at IITB यानि मैं IITB में पढ़ता हूं तो अगर आप किजी कंपनी में काम करते हो तो लिख सकते हो आइ वर्क इन और जो भी आपका कंपनी का नाम है तो अगर आप सपोज XYZ कंपनी में काम करते हो आप लिख सकते हो कि I work in XYZ कंपनी वगर वगर और रंत में मेरे शौक किया है तो रीडिंग इस माइ होबी तो पढ़ना मेरा शौक है आप अपने कोई भी शौक लिख सकते हो प लिखना वगर वगर तो चलिए आगे बढ़ते हैं तो अब मैं आपकी एक छोटी सी एक्जाम लोगा इस एक्जाम में आपको स्क्रीन पे तिये गए शब्दों का सिंग्युलर लिखना है यांई एक वचन लिखने हैं तो पहला शब्द है काउस यानी गाएं शबर बटरफ्लाइस यानी तितली एंश बॉक्स यानी बक्से किलो इनि किलो उल्फ यानी भेडिये प्रूफ यानी बहुत सरे प्रमाण और फायर्में यानी बहुत सार ऐसे ये लोग जो fire brigade में काम करते हैं तो चली आगे बढ़ते हैं इस exam के उत्तर मैं आपको अगले वीडियो में दिनगा तो आज के lecture के लिए इतना ही मैं बस आपको इतना बता देना चाहता हूं कि singular का plural बनाना इक आसान कम नहीं है और बहुत सारे नियम होते हैं और अलग अलग शब्द अलग अलग नियमों का पालन करते हैं तो अगर आपको कई ऐसा शब्द मिले है जो मेरे बताए हुए नियमों का पालन नहीं करता तो चौक मत जाएगे क्युकि हर नियम के लिये कोई तो ऐसे श़द रूते ही है, जो तो नियम का पालब नहीं करते हैं और थोड़े नियम ऐसे है, जो मैंने आपको अप तक बता है नहीं, क्यूंकि वो आम तोर पर बोले जाने वाले शब्दों के लिए इस्तिमाल नहीं होते हैं, तो वह मैं एक advanced वीडियो में आपको बताऊंगा और आप कोशिश करिए कि आप ज्यादा से ज्यादा singular के plural को याद रख सकते हैं